जी वित्या आपको question समझ में आया गया दोनो 9 वाला तो हो गया 9 वाला तो हो गया wonderful चलो देखो सब बच्चे देखो जाद यान से same question था जो भी हमने discuss किया था एक बार मेरे साथ भी देख लो हम से क्या के रहा है question number 9 में पहले समझ लीजे q 0 1 है वित्य है इक्वल डिस्टेंस पे किसके से पी 5 माइनस 3 से बच्चे और आर एक्सिक से तो यह given है कि qp is equals to qr find the value of x हमसे value आया एक्स चार यह distance equal है तो चलो इस question को कर लेते हैं बहुत simple रहेगा हमारे पास क्या है हमें इतना ही लिखना है बस कि वे qp is equals to qr सब बच्चे प्लीज यहां से देख लिजे क्योंकि डिस्टेंस का फॉर्मूला अंडरूड में होता है तो अच्छा है आप यहीं कर लें कि वे qp square यह यहां यहां लिख लेते हैं कि वहां स्क्वार लिखने से अच्छा है यहीं हम इसको स्क्वार की फॉर्म में लिख देते हैं कि सब क्यूपी स्क्वार इस इक्वार स्टू क्यू आर स्क्वार यह कर देते हैं तो qp square क्या होगा एप ग्लास कम करना थोड़ा से 5-0 का स्क्वार प्लस-3-1 का स्क्वार इस इक्वर स्टू पिर हम करिंगे x-0 का स्क्वार प्लस 6-1 का स्क्वार क्यूक्कि आप स्क्वार कर चुके इसलिए वंडर रूट नहीं आएगा वहा हम बताइंग एकर सक्वार तोर नितने Walking Day lip 25 थ माइनस थिवाइनस 23 Marines 4 पॉर पाइक स्क्वार 16 एक स्क्वार सिक्स्वार 6-1 5 का स्क्वार 25 25 25 टिवार्डवक्स सक्वार 6 př injust y 16x is equal to plus minus 6 जिए सब्स्न fulfillいて प्लस बीज़ स APIs है वार माइनस लिया सकता है यह हमारा आंसर है यह आया था विट्टे आपका आंसर यह सर पहला कुछन तो यह था इतना आजी दूसरा देख लिए जिब क्या था दूसरे में तोड़ा सब्सक्राइब दो पार्टने के तो दोनों देख लिए वंडर्फुल है सिंप्लेस्ट चप्टर जैसे कहना चाहिए एजियस्ट हमारा एक पार्ट हो गया एक पार्ट और रहे गया एरिया तीन अक्सेसाइज है एक एरिया वाला उसने और इस बार एंसी आटी ने सीवेसी ने हटा दिया है तो आपको से डिस्टेंस फॉर्मुला औ और रेशो वाला पार्ट करना है यह हमारे पार से फाइंडे रिलेशन्शिप बिट्वीन एक्सेंट वाई प्लीज ध्यान से देख लीजिए स्कुश्चन में आप से कह रहे रहे रिलेशन निकाली एक्स पाई एक्स और वाई नहीं निकाल सकते ध्यान से रहे को सोचों कि इसका नाम रख लेते हैं B इसे कह रहे हैं 3,6 और सर इसे कहते हैं C इसका नाम लिख रहे हैं माइनस 3,4 और हमसे क्या कह रहा है हमसे कह रहा है सर A,B is equals to A,C अगेन मैं आप से क्या कह रहा हूँ सर स्क्वाइर कर लो A,B is equals to A,C is square तो हमारे पास क्या हो जाएगा सर यह हमारे पास हो जाएगा 3 minus x का square 6 minus y का square हमारे पास क्या हो जाएगा सर minus 3 minus x का square 4 minus y का square सब बच्चे बताओ इस step तक किसी को कोई problem है क्या जी बिटे A,B यह मेरा A है और यह मेरा B है तो A,B क्या होगा? x2 minus x1 अगर कहीं problem है तो समझ लीजे x2 minus x1 यह मैंने लिखा है बिटे 3 minus x का square y2 minus y1 6 minus y का square समझ में आया कुछ या नहीं आया? yes sir ठीक है फिर हम कह रहें बिटे हम कह रहें A,C तो जब हम A,C की बात करेंगे बच्चे तो A हमारा यह है और C हमारा यह है यह C हमारा फिर हम क्या करेंगे? हम करेंगे x2 minus x1 तो x2 minus x1 minus 3 minus x and y2 minus y1 4 minus y अब देखो समझ में आया formula रखना ठीक है? अब इनकी value रख तो 3 का square 9 ठीक है? 9 plus x2 minus 6x 36 plus y2 minus 12y minus 3 minus x ठीक है? आप चाहेंगे तो minus common लेगे तब प्लस हो जाएगा तो यह आएगा 9 plus x2 plus 6x और यह हो जाएगा 16 plus y2 minus 8y यह हमारा पास होगा तो ज़रा solve कर दीजे इनको कि भई x2 से x2 cancel y2 से y2 cancel यह हम बस और आगे पास 9 से 9 cancel तो आपके पास 6x इदार आएगा तो यह minus का 6x है यह 6x तो minus minus 12x और 8y इदर आएगा minus का 12 पहले से है तो minus 12 plus 8 minus के 4y और आपके पास इदर रह गया सर 16 और इदर से आएगा 36 तो 16 minus 36 minus 20 ऐसे आए तो अब अगर आप इसमें से minus 4 डिवाइड कर देंगे तो एक्वेशन आएगा 3x प्लस y is equal to 5 यह हमारी क्वेशन आए देखो सब बच्चों को समझ में आया क्या प्लस के हो गए तो यह हमारी क्वेशन आएगी बिटे और तमसी कर दो तीन मरतबह बोर्ड एक्वेशन आचुका है बताईए को समझ में आया थोड़ा बहुत या नहीं यह एक्सराइज आप करेंगे एक्जामपल्स करेंगे अभी इसमें से एक पार्ट रह गया है चलो मैं बता देता हूं थोड़ा सा आइडिया दे देता हूं आप लोग करेंगे एक्शुली क्या होगा तीन चीज़े रह गई एक तो पॉसिबिल्टी यह है आप अगर इतना भी कर लेंगे तो भी अच्छा लगेगा मुझे जितना मैंने करा दिया अधर्वाइस आप्राइज करना चाहिए हमारे पास क्या होगा तीन पॉइंट दी होंगे आप ए बी सी और आप से कहेंगा शो करो यह कोलիनियर है तो हम क्या करेंगे अब अच्छा प्लस फाइब ऑजह रहा है तो यह कोलिनियर है अच्छा पहला डायप तो यह वोगा दूसरा होगा नहीं सर्थ तीन पॉनिट दिये वे अलग-अलग तो आप से गरा है टाइप आफ ट्राइंगल बता हो तो हम A-B distance निकालेंगे, हम B-C distance निकालेंगे, हम A-C distance निकालेंगे, तीनों अलग तो स्केलिन, ठीक है सर, 2-1 से तो आईसोसलेस, 3-1 से तो एक्विलेटर, समझ में आ गया, और अगर पाइतागोरस यूज हो रही है तो राइंगल, यह आपके पास राइंगल और फिर आपके पास होगा के नई सर हमारे पास क्या है, चार पॉइंट दिये वे, तो यह हम नेक्स क्लास यानि कि कल इंशालला डिसकस करेंगे, आप से कहगा बताओ सर यह पैलोलोगिराम है, सर यह रेक्टेंगल है, सर यह सभी कैईगे, आध। है यह रेक्टेंग精 अधिया क्ष़ाइए।